Welcome to Divakar online classes. आप के लिए जो है बहुत अच्छी खुशखबरी है। इस कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी के बीच में थोड़ा बहुत अगर खुशी सबको मिल जाती है तो बहुत अच्छा लगता है और वह है तीस परसेंट की खुशी जो U P Board ने क्लास नाइन, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों को दिया है। तो अब जो है लोगों के दिमाग में एक कन्फ्यूज़न है कि Lesson हटा दिया गया है या टॉपिक हटा दी गई है या अलग-अलग जो है पार्ट हटा दिए गए हैं। इसको समझने के लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। मैं ज़्यादा जो है क्लास टेंथ का बात करूँगा, जिसमें क्लास टेंथ का जो है सिलेबस या Lesson क्या पढ़ना है, बाकी नाइन्थ और इलेवेंथ ट्वेल्थ का कैसे पूरा Download करना है कि क्या-क्या छोड़ना है, क्या-क्या पढ़ना है, हम आपको बता देंगे। आपको वीडियो जो है देखने के बाद पता चल जाएगा कि कैसे जो है मोबाइल से इसको Download करना है कोर्स को। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो क्लास टेंथ का अब कौन-कौन सा Lesson पढ़ना है, अब पास होना बहुत आसान हो गया है, क्योंकि जब आपका तीस परसेंट कोर्स हट जाता है और प्रैक्टिकल का तीस नंबर आपको मिल जाएगा तो आपको पास होना बहुत आसानी हो जाएगी, क्योंकि आपको वह हेडिंग छोड़ देना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। और मोबाइल से संशोधित पाठ्यक्रम कैसे Download करें यह मैं आपको बताऊंगा। तो पहले आपको न्यूज़पेपर दिखा देता हूं, जिसमें class nine, tenth, eleven, twelfth का जो कोर्स तीस परसेंट कम हुआ है वह न्यूज़ में आया हुआ है। तो यह न्यूज़पेपर है हिंदुस्तान का, जिसमें दिया है परसाई और merchant of Venice U P Board से बाहर संशोधित पाठ्यक्रम। U P Board ने कक्षा नौ से बारह तक का कोर्स तीस परसेंट घटाया। तो देखिए अभी हम इसके बारे में जान लें थोड़ा सा, तो फिर आपको हम Download करके आपको टेंथ का दिखाएंगे, इसके बाद आपको Download करना भी सिखाएंगे। देखिए कोरोना के कारण स्कूलों में समय से पढ़ाई लिखाई शुरू नहीं हो पाने की स्थिति में U P Board ने कक्षा नौ से बारह तक का कोर्स इस साल के लिए तीस प्रतिशत कम कर दिया है। बोर्ड ने संशोधित पाठ्यक्रम अपनी वेबसाइट पर सोमवार रात अपलोड कर दिया। मतलब इसी सोमवार को जो आपका बीस तारीख थी उसी दिन ये Download कर दिया गया है, अपलोड कर दिया गया है। इसको आपको देख लेना है, या तो थर्टीन को हो सकता है, थर्टीन जो आपका जुलाई है उसमें अगर अपलोड किया गया होगा। तो बोर्ड ने संशोधित पाठ्यक्रम अपनी वेबसाइट पर जब अपलोड कर दिया है तो बदले पाठ्यक्रम के मुताबिक इस साल कक्षा बारह कला वर्ग के जो छात्र हैं, छात्राएं हैं, कि हिंदी विषय से जो गद्य में हरिशंकर परसाई की जो निंदा रस और अंग्रेजी से मर्चेंट ऑफ वेनिस प्ले को बाहर कर दिया गया है। ये देखिए बारह वाले लड़के ध्यान देंगे कि इसको बाहर कर दिया गया है।
हिंदी के प्रमुख लेखकों सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, मैथिली शरण गुप्त और रामधारी सिंह दिनकर की कुछ रचनाओं को बाहर किया है, लेकिन कुछ रचनाएँ शामिल हैं। मतलब इसमें सभी रचनाएँ नहीं बाहर किया गया, कुछ रचनाएँ अंदर भी हैं। तो जो कक्षा दस के हिंदी में कुल सात पाठ में से तीन पाठ ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, रामधारी सिंह दिनकर वाला, क्या लिखूं पद्म लाल पुन्नालाल बख्शी और पानी में चंदा और चाँद पर आदमी जयप्रकाश भारती पाठ्यक्रम से क्या किया गया है, बाहर किया गया है। और पद्य के तेरह पाठ में से सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा व माखनलाल चतुर्वेदी की कुछ रचनाओं का कुछ हिस्सा हटा दिया गया। अब देखिए यहाँ पे आपको पता नहीं चलेगा कौन सा हिस्सा हटा दिया गया है, यह आपको तब पता चलेगा जब आप वेबसाइट से संशोधित पाठ्यक्रम Download करेंगे और आपको पता चल जाएगा कौन सा जो है पढ़ना है, कौन सा छोड़ देना है। और जबकि मैथिली शरण गुप्त की भारत माता का मंदिर है यह, केदारनाथ सिंह की नदी और अशोक वाजपेयी की युवा जंगल पूरा पाठ ही हटा दिया गया है। ये याद रखना है आपको। सीबीएसई से जो है सीख लिया है U P Board ने, इसलिए इसको कुछ हिस्से ऐसे बाहर नहीं किए जिससे कि कोई लड़ाई हो जाए कि ये क्यों बाहर किया गया। अब देखिए दसवीं की बात हो रही है। दसवीं के अंग्रेजी से जो प्रोज है, जिसे प्रोज बोलते हैं, से टॉर्च बियरर व आवर इंडियन म्यूजिक पोएट्री से the nation builders, supplementary reader से माई ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज को बाहर किया गया है। ये देख लीजिएगा ध्यान से। विज्ञान से धातु एवं अधातु तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, प्राकृतिक संसाधन, विद्युत का प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव समेत अन्य विषयों से भी कई चैप्टर बाहर किए गए। लेकिन देखिए चैप्टर बाहर नहीं किए गए हैं, इतना याद रखिएगा। उसमें से कुछ जो है टॉपिक बाहर की गई हैं, कुछ हेडिंग्स बाहर की गई हैं। मैं आपको उसको जो है डिटेल में समझाऊँगा, क्योंकि जो है साबुत आप देख सकते हैं कि बाहर ज़्यादा नहीं किया गया है, लेकिन उसमें जो हेडिंग है वो बाहर किया गया है, पूरा Lesson का Lesson नहीं बाहर किया गया है। आपको कुछ ना कुछ उसमें पढ़ना है। तो यह हो गया आपका न्यूज़पेपर। बाकी अभी क्लास टेंथ का आप देखिए। तो देखिए क्लास टेंथ की जो हिंदी है क्लास टेंथ में, इसमें क्या-क्या जो है हटा दिया गया है। ये देखिए ओरिजिनल वेबसाइट से Download किया गया जो है विषय का प्रारूप है। तो सबसे पहले आप टिक लगा लेंगे क्या-क्या बाहर किया गया। बाहर जो हो जाएगा उसको मत पढ़िएगा, बाकी जितना रहेगा सबको पढ़ना है। तो देखिए गद्य जो होती है आपका हिंदी में, उसमें क्या लिखूं, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, बख्शी का जो है उसको हटा दीजिएगा, ये आपको नहीं पढ़ना है।
और ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से रामधारी सिंह दिनकर वाला, पानी में चंदा और चाँद पर आदमी, यह हटा गया है हिंदी से। काव्य में क्या है? सुमित्रानंद पंत चंद्रलोक में प्रथम बार, महादेवी वर्मा वर्षा सुंदरी के प्रति, माखनलाल चतुर्वेदी की जवानी, केदारनाथ सिंह नदी, अशोक वाजपेयी का युवा जंगल। संस्कृत हेतु जो संस्कृत हिंदी में रहती है, केन किम वर्धते अन्योक्ति विलास। और संस्कृत एवं हिंदी व्याकरण में से जो आपको देखिए पढ़ना नहीं है वह है आपका समास में कर्मधारय और बहुव्रीहि की आपको डिफिनीशन और वो चीज़ें याद नहीं करनी है। संधि में वृद्धि संधि, सर्वनाम में तद युष्मद, धातु रूप में दृश्य और पक्ष जो है आपको याद नहीं करना है। लेकिन अब क्या क्या याद करना है तो ये आपको पूरा डिटेल नीचे है, आपको वेबसाइट से Download करके देख लेना है। मैं कुछ चीज़ें इसमें आपको जो है साइंस के बारे में ज़्यादा डिटेल में बता दूँगा। हिंदी में देखिए जो पाँच नंबर का आएगा, हिंदी हिंदी के गद्य से आएगा, हिंदी के पद से पाँच नंबर का आएगा। गद्य हेतु जो पाठ्यक्रम है उसमें संदर्भ का दो नंबर रहता है, व्याख्या का दो नंबर रहता है और जब प्रश्न उसमें रहते हैं उसका उत्तर आप दे देंगे तो उसका दो नंबर रहता है। काव्य में क्या है, उसमें भी संदर्भ का एक नंबर रहता है, व्याख्या का चार नंबर रहता है और जो काव्य सौंदर्य लिखेंगे वह एक नंबर का रहता है। संस्कृत का जो गद्यांश पद्यांश का आप हिंदी में अनुवाद कर देंगे आपको चार नंबर मिल जाएगा, आप इसका ध्यान रखिएगा। निर्धारित पाठों के जो लेखक हैं, कवि हैं, उनका जीवन और परिचय रचना याद कर लेंगे तो उनकी जो जीवन है उस पर आपको तीन नंबर मिलेगा और उनकी रचना अगर लिख देंगे तो तीन नंबर और मिल जाएगा, आपको छः नंबर मिल जाएगा। संस्कृत में से आपको एक श्लोक याद रखना है, दो नंबर का रहेगा और दो जो है आपका क्वेश्चन आंसर होगा जो उस पर आधारित होगा निर्धारित पाठ में, उसका भी दो नंबर रहेगा। तो बाकी जो ये सिलेबस आप देख रहे हैं ये सब अलंकार में सिर्फ तीन ही याद करना, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा। रस में हास्य और करुण रस बस खाली याद करना है, छंद में सोरठा रोला याद करना है, बाकी आप देख सकते हैं। ग्यारह नंबर का हिंदी व्याकरण जो है वो याद कर लेना बहुत अच्छा है, इसमें अब नंबर बहुत बढ़ता है और ये चीज़ें हैं आप देख सकते हैं। अगर आपको Download ना करना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। बाकी देखिए ये है सब पाठ्यक्रम जो है और संस्कृत में इतना है, तो ये हिंदी का हो गया। देखिए आजमगढ़, प्रयागराज और मथुरा के लिए जो है अगर पूजा पढ़ना है तो अगर पूजा आप याद कर लेना है, अगर पूजा का जो है नंबर अच्छा आता है।
अगला जो विषय है आपका वो है अंग्रेजी। देखिए अंग्रेजी जो है आपके जो कौन कौन सा Lesson हटाया गया है देख लीजिए। इसमें सबसे पहला हटाया गया है प्रोज में से टॉर्च बियरर्स। देखिए आप लोग टिक लगा लीजिएगा बुक में, टॉर्च बियरर्स नहीं पढ़ना है। Our Indian music stories and anecdotes, ये आपको श्रीनिवासन वाला नहीं पढ़ना है। इसके बाद आप पोएट्री में द नेशन बिल्डर्स, यह भी नहीं पढ़ना है। और सप्लीमेंट्री रीडर जो है आपका माई ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज, यह भी आपको नहीं पढ़ना है। पढ़ना है यह इसमें दिख रहा है, आप अगर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो ले लीजिए, ये सब पढ़ने के लिए है। बाकी जो नहीं पढ़ना उस पर टिक लगा देंगे, बाकी पढ़ना ही पड़ेगा। अब देखिए संस्कृत अगर किसी ने लिया है तो उसके बारे में देख, संस्कृत है वो आपको हम Download करना जब सिखा देंगे उसमें से आप Download कर लेंगे तो पूरा उसमें रहेगा। अब अगला जो देखिए आपको जो देखना है गृह विज्ञान अगर आपने लिया है तो उसको देख लीजिए क्या क्या नहीं पढ़ना है। तो सबसे पहले आपको जो है तो आप गृह विज्ञान में देख सकते हैं, इसको Download करके देख लीजिएगा, जो जो नहीं पढ़ना है उसको देख लीजिएगा। देखिए जो मुख्य रूप से आपसे हम बात करने जा रहे हैं वह है विज्ञान। तो क्लास टेंथ में जो देखिए लिखा हुआ है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो शैक्षिक सत्र है 2020 से 21 में विद्यालय में समय से पाठ पठन पाठन का कार्य न होने पाने की स्थिति में सम्यक विचारोपरांत विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा निम्नवत 30% पाठ्यक्रम कम किए जाने की अनुशंसा की गई है। अब देखिए इसमें आपको समझना है कि कैसे टॉपिक हटाया गया है, ना कि पूरा Lesson. पहला Lesson आपने पेपर वाले कटिंग में देखा होगा कि धातु एवं अधातु। तो धातु एवं अधातु में देखिए पहला धातु तथा अधातुओं के जो गुणधर्म हैं आपको नहीं पढ़ना है। आयनिक यौगिकों का निर्माण तथा गुणधर्म यह भी आपको नहीं पढ़ना है। बाकी सब कुछ पढ़ना है जो धातु एवं अधातु में है। दूसरा जो Lesson है जिसमें कि कुछ टॉपिक हटाया गया है वह है तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। देखिए तत्वों के वर्गीकरण के जो प्रारंभिक प्रयास थे डॉबेराइनर के त्रिक न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत, यह आपको नहीं पढ़ना है प्रारंभिक प्रयास, इसको छोड़ करके बाकी जितने भी तत्वों का आवर्त वर्गीकरण है सब पढ़ना है। अगला जो Lesson है जिसका नाम है जंतुओं तथा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय।
देखिए, पौधों में दिशिक गति, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पौधों में दिशिक गति, पादप हार्मोनों का परिचय, जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय, तंत्रिका तंत्र, ऐच्छिक पेशियाँ, अनैच्छिक पेशियाँ, प्रतिवर्ती क्रिया, रासायनिक समन्वय और जंतुओं में जो हार्मोन है यह आपको इस बार नहीं पढ़ना है, मतलब याद नहीं करना है। Lesson जो है, यह जो टॉपिक है यह एग्जाम में नहीं आएगा। अगला जो है प्राकृतिक संसाधन। तो अब कई लोग सोच लेंगे कि प्राकृतिक संसाधन दे दिया है तो वो पूरा हटा दिया गया, तो नहीं, उसमें सबसे पहला जो हेडिंग हटाई गई है वही है ऊर्जा के स्रोत, जिसमें आपको बायोगैस हटाया गया है। हमारा पर्यावरण जो Lesson है उसमें से पारितंत्र हटाया गया है, ओजोन परत का अपक्षयन हटाया गया है। अपवर्तन जो है, जो आपका फिजिक्स का पार्ट है, उसमें आपका आवर्धन, लेंस की क्षमता, प्रकाश का प्रकीर्णन, दैनिक जीवन में जो अनुप्रयोग है प्रकार प्रकीर्णन का, वह हटा दिया गया है। अगला है विद्युत का प्रभाव, जो फिजिक्स का है। दैनिक जीवन में विद्युत का क्या उपयोग है ये हटा दिया गया है। दैनिक जीवन में इसका उपयोग है यही हटाया गया, ठीक है, इसमें दो दो बार लिख दिया है। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव में आपको दिष्ट धारा की तुलना में प्रत्यावर्ती धारा से क्या लाभ है यह छोड़ देना है, और घरेलू विद्युत परिपथ का जो महत्व है उसको नहीं पढ़ना है। बाकी क्या पढ़ना है आप इसको देख लीजिए। सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देते हैं कि कितने नंबर पे आपको पास होना, लोगों को कंफ्यूज रहता है कि थियरी में कितना पाएँ और प्रैक्टिकल में कितना पाएँ कि हम पास हो जाएँ। तो सबसे पहला ध्यान रखिएगा कि आपको सत्तर अंक की जो परीक्षा होगी उसमें आपका रिटन होगा, प्रैक्टिकल का जो होगा तीस अंक का होगा और उसमें आपको प्रोजेक्ट भी बनाना पड़ेगा। तो देखिए न्यूनतम अंक जो उत्तीर्ण होने के लिए है सत्तर अंक जो होता है लिखित में, उसमें आपको तेईस नंबर पाना है जिससे आप पास हो जाएंगे। आप सोचिए तीस परसेंट सिलेबस कम हो गया है और आप तेईस पर अगर नंबर नहीं ला पाएंगे तो आप समझिए पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। और प्रैक्टिकल में आपको ते जो आ, दस नंबर पाना है तीस में से, जो है प्रैक्टिकल जो तीस नंबर का है उसमें अगर दस नंबर पा जाएंगे तो आप पास हो जाएंगे। तो दस और तेईस मिला के तैंतीस हो गया, तो आप सौ में अगर तैंतीस पाते हैं तो आप पास हो जाएंगे। लेकिन ये नॉर्मल बात जानते थे कि तैंतीस नंबर पाने पास होंगे, लेकिन थियरी में अगर तेईस से कम हो गया तो आप फेल हो जाएंगे। देखिए जो है कैसे नंबर डिवाइड है साइंस में, तो रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार से आपका बीस नंबर आता है, जैव जगत से आपका बीस नंबर आता है, अपवर्तन से बारह नंबर का आएगा, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव जो है उसे तेरह नंबर आएगा, और जो प्राकृतिक संसाधन है उससे पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा।
तो मैंने अब तक जो है आपको रासायनिक अभिक्रियाएँ पढ़ा दिया है। अम्ल क्षार तथा लवण जो है लास्ट टॉपिक बता, इसमें से विरंजक चूर्ण जो है हो गया है। बेकिंग सोडा, धावन सोडा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग जो है निर्माण भी बताना है। धातु या धातु में देखिए सक्रियता श्रेणी आपको पढ़ना है, धातु कर्म की आधारभूत विधियाँ, संक्षारण तथा उसका निवारण। आसान हो गया ये टॉपिक, आपको आसानी से हो जाएगा। कार्बनिक यौगिक में ज़्यादा टाइम लगेगी थोड़ा। तत्वों का आवर्त वर्गीकरण में देखिए इतना पढ़ना है। Lesson नहीं हटा है, देखिए टॉपिक हटी है। जब प्रक्रम में देखिए ये पढ़ना है, स्क्रीनशॉट ले करके आप समझ सकते हैं कि ये ये पढ़ना है, टिक लगा लेंगे। वैसे जो जो आपको नहीं पढ़ना उसको टिक लगा लेंगे, बाकी जो पढ़ना है उसको आपको पढ़ना ही है। तो ये हो गया आपका, देख सकते हैं साइंस में। तो ये है साइंस का जो अब प्रैक्टिकल में देखिए तीन जो नंबर है प्रयोग का, ये जो मिलता है प्रयोग रोग जो होगा अगर तो कर लेना पड़ेगा। और इसमें क्या क्या लिखना है यह दिया है। प्रैक्टिकल में कैसे क्या बनाना है ये दिया है। पत्ती में स्टोमेटा के अस्थायी स्लाइड तैयार करना है, कांच के प्रिज्म, और ये है आपका प्रोजेक्ट कार्य सब, विद्युत घंटी का मॉडल। तो आसान होगा, उसमें से छांट लीजिएगा और उसको बना लीजिएगा, नहीं तो हम लोग समझा देंगे। देखिए जो बारहवां नंबर पे है, एक द्विलिंगी पुष्प जैसे गुड़हल, सरसों के विभिन्न भाग, वायदल, दल, पुमंग, जायंग का अध्ययन एवं उनमें होने वाले परागण की जानकारी प्राप्त करना, यह उस टाइम करवाया गया था। अगर आप कहेंगे तो उसको करवा दिया जाएगा, बाकी अलग-अलग है पोर्शन। अब देखिए जो क्लास टेंथ का जो गणित है इसमें क्या-क्या हटाया गया है ये आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना। तो इसमें क्या किया गया है, तीस परसेंट नहीं हटाया गया है साइंस में, और उसमें हर जगह हटा दिया गया है, लेकिन गणित का जो है दस परसेंट ही पाठ्यक्रम कम करने का जो है कहा गया है। अब इसमें यह है कि आप कुछ चीज़ें छोड़ देंगे तो बाकी अगला जो टॉप आपका जो रहेगा मैथ से रिलेटेड चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगा। तो दस परसेंट क्या क्या कम किया गया, देखिए बीज गणित में सबसे पहला है बहुपद, बहुपद के शून्यांक, द्विघात बहुपदों के गुणांकों, शून्यांकों के मध्य संबंध, वास्तविक गुणांकों वाले बहुपदों के लिए विभाजन, एल्गोरिथम का कथन एवं तथा उसका सामान्य प्रश्न। वृत्त में देखिए जो Lesson है उसमें जो वृत्त है, वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु, वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से होकर जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। किसी बाह्य बिंदु से खींची गई दो स्पर्श रेखाओं की लब बराबर होती हैं, लंबाइयाँ क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो यह आपको नहीं पढ़ना है। समांतर श्रेणी में जो समांतर श्रेणियां हैं, समांतर श्रेणी के एनवें पद, तो समांतर श्रेणी के एनवें पद की व्युत्पत्ति तथा समांतर श्रेणी के प्रथम एन पदों का योग सामान्य जीवन पर आधारित प्रश्नों को हल करने के लिए इसका क्या अनुप्रयोग है, ये आपको नहीं पढ़ना है। तो ये ऊपर जो है यह नहीं पढ़ना, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप पूरा।
अब देखिए त्रिकोणमिति में क्या नहीं पढ़ना है, त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएँ नहीं पढ़ना है, जिसमें से एक है सर्वसमिका sine square theta plus cos square theta बराबर वन को स्थापित करना तथा इसको अनुप्रयोग, ये आपको नहीं पढ़ना है। और प्रायिकता में क्या नहीं पढ़ना है, प्रायिकता में प्रायिकता की सैद्धांतिक परिभाषा, एकल घटना पर आधारित सामान्य प्रश्न, यह आपको नहीं पढ़ना है। बाकी जितना भी है आपके Lesson में सब पढ़ना है। देखिए जो मैथ है, जो गणित है, इसमें सत्तर अंक की जो परीक्षा होगी तो आपको पता है रिटर्न होगी, जिसके आपको एग्जाम देना है, और प्रैक्टिकल जो होगा तीस नंबर का होगा। तो अब देखिए संख्या पद्धति से कितना नंबर आता है, अगर आपको पता नहीं होगा तो आप उसको जान लीजिए। संख्या पद्धति से पाँच नंबर आएगा, बीज गणित से आपका अठारह नंबर आएगा, निर्देशांक ज्यामिति से पाँच नंबर आएगा, ज्यामिति से बारह नंबर आएगा, त्रिकोणमिति से दस नंबर आएगा, मेंसुरेशन से दस नंबर आएगा, सांख्यिकी तथा प्रायिकता से भी दस नंबर आएगा। तो सबसे ज़्यादा अगर फोकस करना है तो आप बीज गणित पे करेंगे, ज्यामिति पे करेंगे, बाकी जो है मेंसुरेशन, त्रिकोणमिति, सांख्यिकी तथा प्रायिकता पे भी ध्यान देना है। यह हो गया आपका मैथ का। सरसरी निगाह से देख सकते हैं इसको। ये आपका जो है मैथ का जो पोर्शन है, सबका नंबर बटा हुआ है, आप इसी के हिसाब से तैयारी करना सीख लीजिए। सामाजिक विज्ञान से क्या क्या हटाया गया है, सबसे पहले जल्दी से इसको देख लीजिए। तीस प्रतिशत इसमें भी कम किया गया है। तो सबसे पहले जो हटाया गया है औद्योगिकरण का युग में, यह हेडिंग आपका हटाया गया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, आप देख लीजिएगा। इतना है यहाँ तक, मुद्रा तथा साख तक है। यह आपका जो है स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। यह जो है आपका सामाजिक विज्ञान से इतना चीज़ें हटाई गई हैं। जितना हेडिंग है आप इसको टिक लगा लेंगे, बाकी सब पढ़ना है। सामाजिक विज्ञान में कहाँ से क्या क्या आता है आप देख सकते हैं। भारत और समकालीन विश्व जो दो है इतिहास में, उसमें बीस नंबर आएगा। समकालीन भारत में भूगोल जो है उसमें बीस नंबर आएगा। लोकतांत्रिक राजनीति है, नागरिक शास्त्र है, उसमें से पंद्रह नंबर, और आर्थिक विकास की समझ से पंद्रह नंबर आएगा। तो आप किसी में से भी पा करके तेईस नंबर पाएंगे, पास हो जाएंगे। देखिए ये जो चित्रकला आपको पढ़ना है, अगर किसी ने लिया होगा तो इसमें चार प्रश्न आएंगे, जिसमें से दो प्रश्न करना होगा और एक प्रश्न जो होगा वह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला होगा, जो क्या होगा वह अनिवार्य होगा या वस्तुनिष्ठ होगा, जो अनिवार्य होगा। शायद वस्तुनिष्ठ जो होगा जो लिखित होगा, हो सकता है, हाँ वस्तुनिष्ठ लिखित होगा। तो चित्रकला का जो प्राचीन उल्लेख है, चित्रकला की विशेषताएं हैं, प्रागैतिहासिक काल है, ये सब आपको देख लेना है। और स्क्रीनशॉट अगर लेना है तो ले सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप, इसका जो है स्क्रीनशॉट ले करके समझ लीजिएगा क्या क्या हमको पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है।
देखिए, अगर इस सबसे चीज़ों से बचना है कि ज़्यादा टाइम लग जाएगा, वीडियो बड़ी हो जाएगी, तो आपको वेबसाइट का नाम बता देता हूँ जिससे आप Download करके अपना हर जो है सब्जेक्ट को देख सकते हैं। तो सबसे पहला जो ये वेबसाइट का जो देखिए जो आपका है, इसको आप गूगल पे क्रोम पे जाएंगे, गूगल पे सर्च कर लेंगे और उस पर ये H T T P S और ऐसे U P M S P अगर डाल देंगे तब भी dot E D U dot in कर देंगे तो आपका वो वेबसाइट खुल जाएगी। उस पर क्लिक करेंगे तो आ जाएगा W W dot U P M S P dot E U तो E D U dot in. तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो वेबसाइट है वो खुल जाएगा। इसको आपको गूगल पे डाल के सर्च करना है। अभी मैं सर्च करके दिखा देता हूँ, आप उसको देख लीजिए, फिर उसको वहीं से Download कर लीजिएगा। क्लास ट्वेल्थ का हो, चाहे नाइन्थ का हो, चाहे इलेवेंथ का हो, सबको वहाँ पर मिल जाएगा। देखिए, अगर गूगल पे आप सर्च करेंगे तो गूगल पे जो है सर्च करने पर आपको U P M S P डालना पड़ेगा, जिससे आपको दिखाई देगा एक वेबसाइट जो है एच टी टी जो आपको हम बताए हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको देखिए जो वेबसाइट खुलेगी। देखिए ये वेबसाइट है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज। इसमें जब नीचे चलते जाएंगे तो आपको देखिए ये दिया है परीक्षा वर्ष 2020 के डिजिटल हस्ताक्षर, ये प्रमाण पत्र वालों के लिए जो 10 पास किए हैं, 12 पास किए हैं। और ये देखिए दिया है सत्र 2020 से 21 हेतु जो कक्षा 9, 10, ग्यारह, 12 के 30% संबंधित संक्षिप्त किए गए पाठ्यक्रम। आप इस पर क्लिक करेंगे जिस पर आपको देखना है, जैसे कक्षा 9 है 9 पर, कक्षा 10 है 10 पर, और जैसे ये है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। और जो है 11 पर क्लिक करेंगे, 12 पर क्लिक करेंगे, जिस पर क्लिक करेंगे उस पर आपको Download हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और लोग दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जो क्लास टेंथ में नौ नौ से लेकर बारह तक लोग हैं, उनको ये जानकारी मिल जाएगी। और हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल हमारा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो डालें आपको उसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।